अलो दोस्तों रादे रादे कैसे वाप सब लोग स्वागत है आपका रादेश्वरी शामा व्लोग में और आज हम लेकर आए हैं पौधीने की चट्नी जो गर्मी में ठंडक पहुंचाती है और बड़ी फाइदेवन्द है गर्मी में खाना बहुत कम खाया जाता है सब्जी बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है ऐसे में हम बनाएंगे पौधीने की चट्नी जो काफी टेस्टी लगती है पौधीने की चट्नी बनाने के लिए हमने लिया एक बावल पौधीनम फ्रैस जो हमने घर पर ही उगाया था दोके हमने कर लिया इसको साफ एक लिया प्याज दो लियाएं टमाटर, दो हरी मेट्च, एक इंच अधर रखका टुकड़ा, अब हम इसको मिक्सी जार में डाल कर ग्राइंड करेंगे, लाल मीट्च पाउडर, आधा चम्मज, थोड़ा से जीरा, नमक स्वाद अनुसार, यह हमने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया और यह चटनी बनकर हमारी रेडी हो गई है, इसमें डालेंगे थोड़ा सा निम्बू का रस, क्योंकि हम यह जादा बना कर रखेंगे, इसको फिरिज में रखकर, दो दिन निन तक खाई जा सकती है, आरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, इस तरह की अच्छी अच्छी रेसेपी देखने के लिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, मिलते हैं नेस्ट वीडियो में, तब तक के लिए थेंक्यू,